अगर चांडी से लेकर रांची तक आप नहीं चेहते तो हमको ग्रह मंत्राले का भी तरवाजा भारा सरकार का खटगडाना पड़ेगा कि हमको दोनों बच्चों को न्याँ चाहिए उसके परिवार को न्याँ चाहिए भाई तो बहनो इस तिती पड़ से बतुतर बोड़े इस तिती गंभीर हो रही है आप किसी भी ठेक्ट में चुड़े जाओ हमने वो समय भी देखा था जब 5 बज़े के बात पलापु की बसे सबस्बंद हो जाती थी पलापु कोई जाना नहीं चाता था 5 बज़े एकपाद अमरा पाला लिट्टी पाला जाना नहीं चा था कि राज में बाराव बजे एक बजी आप लाव जाओ गड़वा जो पांकी जाओ अम्ड़ा पाड़ा जाओ अब तुम्दा जाओ जाओ ने भर जाओ कि राजनीत नहीं कर रहे हुए हम को राजनीत नहीं कर रहे हैं हम 9 महिने तक बहुत इंदजार किये सरकार को समय देना भी जरूरी था चुनी हुई सरकार है मुखे मंत्री बैठ रहे हैं मंत्री बैठ रहे हैं समय देना जरूरी था अगर हम पहले करते तो आप बोलते कि भाई अभी सरकार आई ये अब सुरू हो गए कोविट का काल था, हम समय समय पर उचित मन्च पर उठाते रहे, चाहे वो नागरिक सुविदा हो, हमारी बेटियों की सुरच्छा हो, वेपारियों की सुरच्छा हो, सहायक पुलिस कर्मी की सुरच्छा हो, चाहे सिछोकों की समस्या हो, हम हमेशा हमारे पार्टी के कारिकरता गाँ उटोला पंचाय से लेकर राजधानी तक सक्री रहे लेकिन अब तो हद हो गई हद इसलिए हो गई कि नौ महिने में ग्यारा सो से उपर ये आकड़े हिंदुस्तान के अंदर ऐसा कोई प्रांत नहीं होगा एक छोटा सा प्रांत है ना जिसमें नौ महिने के अंदर ग्यारा सो सो उपर जबरन महिलाओं के साथ बलतकार वेभिचार तो ये तो हद हो गई सारी सीमा लांग की गई और इस अत्याचार से हम चुब बैठने वाले नहीं हैं इसलिए बापू के समझ हम सब धरने बेठे हैं ये सरकार पूरी सरफ विफल और हम कह सकते हैं अब पर्तो मैं बीचागर ने था बीचागर के एक छोटे से गाओं में एक 18 साल की लगई और एक 18 साल का लगई जो दोनों ही बड़ोशी थे आज से धाई महिना पहले दोनों की निर्मम हत्या कर उसको टैंड में भेट दे गया जो हमने आवाद उठाई तो पुलिस ने केज तर किया बोले ये आप मज़ प्या है आज पत्ता को करार देकर इस केश को रफ़ा दफ़ाद करने की कोशिश की गई मैं जो जो हमने फिर दबाओ बनाया तो उन्होंने कहा लेकिन अभी तक कोई रिपोर्ट नहीं आई लेकिन रिपोर्ट की रिपोर्ट मित्रों आगे इन दोनों बच्चों की हथ्या हुई है दार दार हथ्यार की गई हमने अधिकारियों को चेताया महिला सुरक्षा को लेकर हमेशा सही हम लोग सजग है महिला सुरक्षा को लेकर हमेशा सही जो है भारतिय जनता पार्टी की सरकार जो है वो सीरियस रही है गंभीर रही है और सबसे बड़ी बात यह होगे कि जो कॉंग्रेस पार्टी आत्रस को लेकर इतना बड़ा राष्ट ये मुद्दा वो बना रही है और वही कॉंग्रेस पार्टी की ही एक मंत्री जो है चतिसगर में कल बयान दे रहे हैं तो हम लोग महिलाव से रहा ने गया जब उस तरीके का बयान वो अपने प्रदेश में वेक्ट करते हैं कि नहीं य सब्सक्राइब करते हैं यहां भी क्रीडी जैसे चेत्र में भी हमारे सब्सक्राइब के साथ में दूसकर नहीं हो इसमें हमारे कांग्रेस के लिए जारखन मिक्ती मोचा के लिए राजत के